हाय दोस्तों, क्या आपको मालूम है क्यों इनाम और जुर्माना हमें धोखेबाज बनाते हैं? एक्सपर्ट्स की सलाह क्यों हमेशा अच्छी सलाह नहीं होती? और यूएसए से एक दिन सत्तर लाख बच्चे अचानक क्यों गायब हो गए? ऐसे ही इंटरेस्टिंग सवालों के जवाब मालूम करना है तो लेविट और डबनर की बुक freakonomics पढ़नी होगी, जिसकी 35 भाषाओं में 40 लाख से अधिक कॉपीज बिक चुकी है। तो चलो सबसे पहले जान लेते हैं क्यों इनाम और जुर्माना हमें धोखेबाज बनाते हैं। Why reward and penalty make us cheater. एक केस स्टडी के साथ इसे शुरू करते हैं। एक नर्सरी स्कूल था जिसकी एक क्लियर पॉलिसी थी कि स्कूल छूटने के बाद सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को लेने के लिए वक्त पर स्कूल में पहुंच जाने चाहिए। मगर रोज कोई ना कोई पेरेंट लेट होते थे। इससे छुटकारा पाने के लिए स्कूल ने एक इकोनॉमिस्ट की सलाह ली और उसके कहने पर एक नियम बनाया कि जो पेरेंट लेट होंगे उन्हें हर बार सौ रुपये पेनल्टी देनी होगी। आशा थी कि पेरेंट्स का लेट आना बंद हो जाएगा, मगर इसका उल्टा हो गया। अब ज्यादा पेरेंट्स लेट होने लगे। इसके पहले लेट होने पर पेरेंट्स गिल्टी फील करते थे, मगर अब सौ रुपये देकर वो ऑफिशियली लेट हो सकते थे। सौ रुपये इकोनॉमिक पेनल्टी थी और गिल्टी फीलिंग मॉरल पेनल्टी थी। इस केस में वक्त पर आने के लिए इकोनॉमिक से ज्यादा मॉरल पेनल्टी की जरूरत थी। रिवॉर्ड और पेनल्टी के तीन टाइप्स होते हैं, इकोनॉमिक, मॉरल और सोशल। लोग जनरली पैसों के लिए ब्लड डोनेट नहीं करते। उन्हें लगता है कि ब्लड डोनेट करके वो एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी निभा रहे हैं। सिगरेट्स की कीमतें बढ़ाकर स्मोकिंग कम नहीं होती, मगर पब्लिक प्लेसेस में स्मोकिंग नहीं करना चाहिए, ये समझ कुछ हद तक स्मोकिंग को रोक सकती है। टीचर्स को जब स्टूडेंट्स के परफॉर्मेंस के लिए जिम्मेदार ठहराया जाता है और स्टूडेंट्स के अच्छे स्कोर के लिए टीचर्स को रिवॉर्ड और बुरे स्कोर के लिए पेनल्टी लगाई जाती है, तो कई बार टीचर्स खुद स्टूडेंट्स की आंसर शीट भरते हैं। मतलब चीटिंग करना बुरी बात है, ऐसे सिखाने वाले टीचर्स खुद चीटिंग करते हैं। जापान में सुमो रेसलर्स को मिनिमम रैंकिंग लाना कंपलसरी करने से मैच फिक्सिंग के चांसेस बढ़ गए। मतलब रिवॉर्ड और पेनल्टी के चलते हम कई बार चीटर बन जाते हैं। Why experts advice is always not a good advice. आपने देखा होगा कि आजकल नॉर्मल डिलीवरी से ज्यादा सी सेक्शन डिलीवरीज होती है। इसके पीछे एक मेन रीजन है, डॉक्टर की एडवाइस। क्योंकि हमें मेडिकल फील्ड की जानकारी नहीं होती, हमें डॉक्टर की एडवाइस माननी पड़ती है। उसी डॉक्टर को अगर प्रॉपर्टी बेचनी है तो वो किसी रियल एस्टेट एजेंट को अपॉइंट करता है। उसे लगता है कि ये एजेंट अच्छी कीमत दिलाएगा, मगर वो एजेंट बायर के साथ उतना नेगोशिएट नहीं करता जितना वो खुद के प्रॉपर्टी के लिए करता है। उसे अगर अकाउंट्स में कुछ इश्यू हो तो वो सीए के पास जाता है। सीए उसे टैक्सेस का नाम लेकर डराता है। सीए का अगर कोर्ट में काम हो तो लॉयर के पास जाना पड़ता है। कई बार लॉयर केस कैसी लंबी चले ये देखता है।
लॉयर इन्वेस्टमेंट के लिए इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के पास जाने पर वो एडवाइजर मोस्टली वो स्कीम्स बताता है जिससे उसे ज़्यादा कमीशन मिले। अपने फील्ड की दूसरों को जानकारी नहीं होने का कई एक्सपर्ट्स डिसएडवांटेज लेते हैं। कई बार उनकी एडवाइस दूसरों के लिए अलग और खुद के लिए अलग होती है, इसलिए हो सके तो एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं ये नहीं बल्कि वो क्या करते हैं ये देखना जरूरी है। Why did 70 lakhs children suddenly disappear? USA में डिपेंडेंट बच्चों के लिए टैक्स में कुछ छूट मिलती है। 1986 में यूएसए के आईआरएस यानी इंटरनल रेवेन्यू सर्विस डिपार्टमेंट के पास सात करोड़ सत्तर लाख बच्चों की जानकारी थी। उस वक्त तक बच्चों का सिर्फ नाम बताना काफ़ी था, मगर तब एक रूल आ गया कि अब नाम के साथ बच्चों का सोशल सिक्योरिटी नंबर भी लगेगा। उसके बाद उन्नीस सौ सतासी में टैक्सपेयर्स ने सिर्फ सात करोड़ बच्चों की जानकारी दी। मतलब सत्तर लाख बच्चे गायब हो गए जो शायद कभी थे ही नहीं। यानी कि वहां के टैक्सपेयर भी चीटिंग करते थे। आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर भी क्लिक कीजिए। तो जल्दी ही मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई बुक के साथ। Thank you.